प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के संविधान को केंद्र सरकार के लिए गीता, रामायण, महाभारत एवं कुरान करार देते हुए शुक्रवार को कहा कि बाबा साहब अंबेडकर खुद आ जाएँ तो भी संविधान खत्म नहीं कर सकते। प्रधानमंत्री मोदी ने भाजपा पर संविधान को नष्ट करने के विपक्ष के आरोपों पर पलटवार करते हुए यह बात कही। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि सब कुछ हमारे लिए हमारा संविधान ही है। प्रधानमंत्री मोदी सीमावर्ती बाड़मेर में भारतीय जनता पार्टी की चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने आरोप लगाया कि कांग्रेस देश विरोधी ताकतों के साथ खड़ी है। उन्होंने देश को कमजोर करने की कोशिश के लिए विपक्षी इंडी गठबंधन पर हमला बोला। रैली का आयोजन बाड़मेर लोकसभा सीट पर पार्टी के उम्मीदवार और केंद्रीय राज्य मंत्री कैलाश चौधरी के समर्थन में किया गया था। बाद में प्रधानमंत्री मोदी ने दौसा में रोड शो भी किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि एससी, एसटी, ओबीसी भाइयों के साथ दशकों तक भेदभाव करने वाली कांग्रेस आजकल एक पुरानी रिकॉर्ड बजा रही है। जब भी चुनाव आता है संविधान के नाम पर झूठ बोलना इंडिया अलायंस के सभी साथियों का फैशन बन गया है। उन्होंने कहा कि जिस कांग्रेस ने बाबा साहब के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया, जिसने बाबा साहेब को भारत रत्न नहीं मिलने दिया, जिस कांग्रेस ने देश में आपातकाल लगाकर संविधान को खत्म करने की कोशिश की, आज वही कांग्रेस मोदी को गाली देने के लिए संविधान के नाम पर झूठ की आड़ ले रही है।